Hello and welcome to IJ-Academy. Students, last lecture में हमने कंप्लीट किया था, अगर आपको याद होगा तो हमने विजुअल आर्ट्स को कंप्लीट किया था। विजुअल आर्ट्स में अगर आपको याद होगा तो मैंने आपको क्या-क्या करवाया था। सबसे पहले मैंने आपको करवाया इंडियन आर्किटेक्चर एंड स्कल्पचर, है ना। इसके बाद अगर आपको याद होगा तो हमने डिस्कस किया था इंडियन पेंटिंग्स को। इंडियन पेंटिंग्स के बाद अगर आपको याद होगा तो मैंने डिस्कस किया था इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स। क्या डिस्कस किया था? इंडियन हैंडीक्राफ्ट्स। ये तीन मैंने आपको पढ़वाए थे। अब यहाँ पे मैंने क्या सोचा कि जो भी इंडिया के अंदर कल्चरल प्लेसेस हैं विच आर culturally rich, जहाँ पे आपको मॉन्यूमेंट्स दिखते हैं, फॉर एग्जाम्पल Agra. अगर आप Agra को देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स हैं, जैसे ताजमहल है, जैसे Agra फोर्ट है, जैसे फतेहपुर सीकरी है, जैसे इत्मादुद्दौला का टोम है, है ना, या कोई और अगर पॉइंट यहाँ पे है तो मैंने किया, क्या किया है, इन सभी को मैंने सम अप किया है, एक ही पीडीएफ में आपके लिए लाया, जिसको हम कहते हैं कल्चरल प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट, है ना। आप हमारे इस वीडियो के साथ आप बने रहें, आप देखेंगे कि जितने भी इंडिया के अंदर कल्चरल प्लेस ऑफ इंटरेस्ट है उनको हम वन बाय वन यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और अगर कोई पॉइंट यहाँ पे करंट अफेयर में है तो उसको भी हम यहाँ पे साथ में डिस्कस करेंगे। चलो आज के टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं, कल्चरल प्लेसेस ऑफ इंटरेस्ट। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो आप हमारी IJ-Academy को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और जितना हो सके हमारी IJ-Academy को आप शेयर कीजिए और हमारे लेक्चर्स को लाइक करें। आज का topic cultural place of interest, और सबसे पहली प्लेस जिससे हम स्ट-, स्टार्ट करेंगे उसका नाम है Agra. ये आप देखो, सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो Agra के बारे में क्या-क्या पॉइंट यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहली बात, जो Agra है it is in the state of UP, है ना। Point number first, it is situated on the banks of Yamuna river. तो यहाँ पे आता है, ऐसे क्वेश्चंस पूछता है एग्जामिनर। वहाँ पे क्या पूछता है कि कौन सा जो फेमस सिटी है वो किस रिवर के बैंक पे आपको मिलेगा। Agra के बारे में पॉइंट नंबर वन यही है कि Agra आपको यमुना रिवर के बैंक्स पे मिलेगा। Number second, this city is a medieval marvel. ये सिटी जो है this is a medieval marvel. Why? Because it serves, ये यहाँ पे मुगल कैपिटल जो है रह चुकी है। और ये मेडिवियल मार्वल क्यों है? Because of some famous monuments. Monument number one, Taj Mahal. What to study about Taj Mahal? Taj Mahal के बारे में आपको क्या याद रखना है? सबसे पहला पॉइंट, शाहजहां ने इसको बनाया। किसने बनाया? शाहजहां ने। UNESCO in the year 1983, है ना, declared Taj Mahal as UNESCO world heritage site. आपसे डायरेक्टली पूछेगा कि ताजमहल को किस ईयर में यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया, तो कौन सा ईयर था? 1983।
दूसरा मॉन्यूमेंट जो आपको Agra के अंदर मिलेगा उसको हम कहते हैं Agra फोर्ट। क्या कहते हैं? Agra फोर्ट। Agra फोर्ट के बारे में इंपॉर्टेंट ये है कि इसको भी मुगल्स ने बनाया। इन द ईयर 1983 इसको भी डिक्लेयर किया यूनेस्को ने as world heritage site. Point number three, जो तीसरा मॉन्यूमेंट आपको Agra में दिखेगा उसे हम कहते हैं फतेहपुर सीकरी। अब पत-, फतेहपुर सीकरी के बारे में इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे देखो। सबसे पहले फतेहपुर सीकरी को बनाया किसने? अकबर ने बनाया। It was constructed by Akbar. जब अकबर ने चित्तौड़ में राजपूत के साथ लड़ाई की थी और जब वो जीत के वापस यहाँ पे अपने Agra की तरफ आ रहा था तो उसके लिए यहाँ पे फतेहपुर सीकरी बनाया गया। अब फतेहपुर सीकरी में आपको एक दरवाजा दिखेगा जिसे हम कहते हैं बुलंद दरवाजा। This is the most important point कि बुलंद दरवाजा जो है फतेहपुर सीकरी में ही आपको दिखेगा। एंड फतेहपुर सीकरी कहाँ पे है? वो भी Agra में है। पॉइंट नंबर फोर, जो चौथा मॉन्यूमेंट यहाँ पे आपको दिखेगा उसे हम कहते हैं Itmaduddaula tomb. Who was Itmaduddaula? He was the father of Noor Jahan. Now अगर आप इतमादुद्दौला टोम को देखेंगे तो इसको मकराना मार्बल से बनाया गया। किससे? मकराना मार्बल से इसको बनाया गया। इसलिए अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि इतमादुद्दौला टोम कहाँ पे है तो ये Agra के अंदर है। सेकंड, इतमादुद्दौला कौन है? He was the father of Noor Jahan. And point number third is, uh, ये मकराना मार्बल का बना है। नाउ इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। जब हम आगे बढ़ेंगे ना तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे क्या किया गया है, डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म ने यहाँ पे Agra को इंक्लूड किया है as one of the point of golden triangle. अब गोल्डन ट्रायंगल क्या है, यहाँ पे आ जा, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो गोल्डन ट्रायंगल क्या है। बेसिकली ये तीन सिटीज हैं विच आर culturally rich. और ये अगर आप ये तीन सिटीज को देखेंगे तो ये सिटी कौन-कौन सी हैं। सबसे पहले ऊपर जो है आपको दिखेगा Agra. क्या दिखेगा? Agra. इसके बाद जो नीचे वेस्ट साइड से आपको दिखेगा jaipur। कौन दिखेगा? jaipur। और तीसरा जो है यहां से आपको दिखेगा Delhi, है ना। तो ये जो है ये एक ट्रायंगल के शेप में आपको दिखेगा। इस ट्रायंगल को कहते हैं गोल्डन ट्रायंगल। क्या कहते हैं इसको? Golden triangle. So golden triangle is nothing, golden triangle is nothing. Golden triangle जो है ये तीन फेमस सिटीज को कनेक्ट करती हैं। In the north it connects Agra, in the west jaipur and Delhi. ये कनेक्ट यहाँ पे करती हैं किसको? इसे हम कहते हैं गोल्डन ट्रायंगल। एक और फेमस रोड है india के अंदर, गोल्डन क्वाड्रिलेटरल। जब हम ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन पढ़ेंगे ना तो रोडवेज के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि गोल्डन क्वाड्रिलेटरल क्या है और किस किस सिटी को वो कनेक्ट करती है। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो Agra के अंदर आपको एक और, एक और मॉन्यूमेंट दिखेगा जिसे हम कहते हैं चीनी का रोज़ा, और इसके साथ साथ मेहताब बाग। ये, अ, इतने फेमस नहीं है लेकिन अपने नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। और ये सेंटर भी रह चुका है कुछ क्रिश्चियन मिशनरीज का।
और उन क्रिश्चियन मिशनरीज ने यहाँ पे कुछ ब्यूटीफुल चर्चेस बिल्ड किए हैं, जैसे कैथेड्रल ऑफ इमेकुलेट, है ना, या conception, cathedral of immaculate conception, यहाँ पे ये चर्च है, ये भी Agra के अंदर ही आपको मिलेंगे। इसके साथ साथ ताजमहल में एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जिसे हम कहते हैं Taj Mahotsav. So this is all about Agra. तो Agra के बारे में आपको क्या क्या याद रखना है कि ये यमुना रिवर के बैंक्स पे आपको मिलेगा, ये मुगल कैपिटल रह चुका है, और यहाँ के मॉन्यूमेंट्स कौन कौन हैं? ताजमहल, Agra फोर्ट, फतेहपुर सीकरी और बुलंद दरवाज़ा को नहीं भूलना, इतमादुद्दौला टोम और चीनी का रोज़ा, मेहताब बाग, है ना। और यहाँ पे अगर आपको कुछ ब्यूटीफुल चर्चेज मिलते हैं जैसे कैथेड्रल ऑफ इमेकुलेट कंसेप्शन। इसके साथ साथ Agra जो है it is one of the point of golden triangle, and golden triangle connects three important cities, Agra in the north, jaipur in the west and Delhi in the eastern side, है ना। अब यहाँ पे जो दूसरा कल्चरल प्लेस है उसे हम कहते हैं Agartala. क्या कहते हैं? Agartala. पॉइंट नंबर वन, Agartala अगर आप देखेंगे तो it is the capital city of Tripura. किसकी कैपिटल सिटी है? त्रिपुरा की। Tripura is one of the seven sister state of north eastern India. Number two, जिस तरीके से Agra जो है ना, Agra यमुना रिवर पे था, अब जो Agartala है जो कि कैपिटल सिटी है त्रिपुरा की, it is located on a river that is called Hora river, H O A R A river, Hora river पे ये लोकेटेड है। Agra यमुना पे है, Agartala जो है होरा रिवर है। इनको याद रखो, मैं पूछूँगा आपसे। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक लैंग्वेज बोली जाती है Agartala में जिसको हम कहते हैं कोक बोरोक। क्या कहते हैं? कोक बोरोक। और पता है इंपॉर्टेंट क्यों है कोक बोरोक? क्योंकि जो हमारी 22 लैंग्वेजेस है ना, ऑफिशियल लैंग्वेज जो आपको एट्थ शेड्यूल के अंडर मिलती है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, it is one of the language Kokborok. इसके बाद अगर आप देखेंगे तो Agartala के कुछ फेमस प्लेसेस पे नजर मारो। सबसे पहले यहाँ पे दिखेगा आपको उज्जयंता पैलेस। क्या दिखेगा? Ujjayanta palace. Point number two, Lakshmi Narayan temple यहीं पे है। पॉइंट नंबर थ्री, जो Agartala के अंदर इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स होते हैं उनमें पहला नाम जो है वो दुर्गा पूजा का है। Durga Puja is an important festival of, नीचे चार ऑप्शंस देगा, Agartala उनमें से एक होगा, है ना। अब यहाँ पे कुछ और भी फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं जिन्हें हम ट्राइबल फेस्टिवल्स कहते हैं, क्योंकि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे ट्राइब्स आपको मिलेंगे। वो ट्राइब्स अपने हिसाब से यहाँ पे फेस्टिवल्स सेलिब्रेट करते हैं, तो उनको कहा जाता है tribal festivals. Kharchi and Garia Puja, Rignas and Risa, Mosak Sumani, ये तीन जो ट्राइबल फेस्टिवल्स हैं ये Agartala के अंदर मनाए जाते हैं।
नाउ अगर आप देखेंगे तो इसके बाद जो तीसरी प्लेस इंपॉर्टेंट है उसे हम कहते हैं अहमदाबाद। सबसे पहले गुजरात जो स्टेट है which is a western state of India, तो पहले ये कैपिटल हुआ करती थी अहमदाबाद, लेकिन बाद में गांधीनगर को यहाँ पे कैपिटल मुकर्रर किया गया। अहमदाबाद क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अगर आप देखेंगे गुजरात का हाई कोर्ट यहीं पे है, पहली बात। नंबर सेकंड, यहाँ पे कुछ फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं जैसे नवरात्रि। नवरात्रि क्या होता है? ये नाइन डेज का फास्टिंग होता है जो देवी दुर्गा के रेवरेंस में रखी जाती हैं। पॉइंट नंबर टू, यहाँ का एक और फेस्टिवल है उत्तरायण। उत्तरायण में क्या किया जाता है, हर कोई जो है फ्लाई करता है काइट्स। आपको इस डे पे जो है ना हर कोई आपको काइट्स फ्लाई करते दिखेगा। जो स्लैब्स हैं हाउसेस की उस पे यहाँ पे सब अपनी पतंगे जो हैं वो उड़ाते हैं, है ना, उसको हम कहते हैं उत्तरायण। ये भी अहमदाबाद का ही फेस्टिवल है। पॉइंट नंबर थ्री, अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक म्यूजिक का स्कूल मिलेगा जिसको हम कहते हैं सप्तक स्कूल ऑफ म्यूजिक। क्या कहते हैं? Saptak school of music. It is not boring, ये बोरिंग नहीं है। इनको अपने पेन से लिखो, एक एक चीज को लिखो, और आप देखेंगे कि जब मैं ये पीडीएफ कंप्लीट करूंगा या जब मैं ये लेक्चर कंप्लीट करूंगा तो आपको लगेगा कि हमने सब आर्ट एंड कल्चर जो है इसी पीडीएफ में पढ़ा है, क्योंकि सभी एग्जामिनेशन पॉइंट्स इसमें मैंने मेंशन किए हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है। गुजरात के कुछ क्यूसीन्स भी हैं, जैसे गुजराती थाली फेमस है, थपलास, देवरास, डोकलास, है ना, these are famous cuisines of Gujarat. और अगर आपको याद होगा तो मैंने गुजरात में जब मैं टेक्सटाइल्स पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था पटोला। मैंने आपको बताया कि पटोला साड़ीज को आप नहीं भूलना, है ना। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे रथवानी गिर यहाँ पे है, और यहाँ पे आपको कुछ पेंटिंग्स पिथोरा टाइप की दिखेगी, जिनको हम पिथोरा पेंटिंग्स, अगर आपको याद होगा पेंटिंग्स में तो पिथोरा पेंटिंग्स मैंने आपको बताया कि गुजरात एंड मध्य प्रदेश में यहाँ पे किया जाता है। इसके बाद अनदर जो प्लेस है उसे हम कहते हैं अमृतसर। अब अमृतसर के बारे में इंपॉर्टेंट क्या है? सबसे पहली बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये है कि जलियांवाला बाग मजाकर यहाँ पे हुआ था, है ना, 1914 के अंदर। 13 अप्रैल द डे वाज बैसाखी, है ना, जब जलेवा, जलियांवाला बाग मजाकर यहाँ पे हुआ था। अमृतसर को पहले रामदासपुर कहते थे। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे गोल्डन टेम्पल है, और गोल्डन टेम्पल को क्या कहा जाता है? श्री हरमंदिर साहिब, है ना, यहाँ पे इसको कहा जाता है।
अब यहाँ पे जो ये अमृतसर शहर है, it is also the site of Akal Takht. ये किसकी साइट है? अकल तख्त, है ना, which is the highest seat of early authority of Sikh community of Khalsa. यहाँ पे ये याद रखो। And Amritsar is also important because जो यहाँ पे लास्ट सिख रूलर था महाराजा रंजीत सिंह, है ना, वो भी यही का था। और इसके साथ साथ अगर आप देखेंगे, the year was 2004 when it was added to the tentative list of UNESCO World Heritage Site. जो यूनेस्को का एक लिस्ट आता है उसे हम टेंटेटिव लिस्ट कहते हैं, तो 2004 में इसको ऐड किया गया टू द टेंटेटिव लिस्ट। और इसके साथ साथ कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पे मॉन्यूमेंट्स दिखेंगे, जैसे गोविंदगढ़ फोर्ट हो गया, रामबाग गार्डन हो गया, अमृतसर के अंदर ही आपको दिखेगा, है ना। So this is important. Then इसके बाद हम जाएँगे बोधगया बिहार। अब बोधगया बिहार का नाम आपने पहले भी सुना होगा। जो बोधगया है, it is an important place for, uh, those who believe in Buddhism, है ना। यहाँ पे आपको एक मॉन्यूमेंट दिखेगा जिसे हम कहते हैं महाबोधि टेम्पल। अगर आपको याद होगा तो टेम्पल्स में मैं बता चुका हूँ कि महाबोधि टेम्पल है ना, और मैं बोधि ट्री भी आपको बताया कि यहीं पे है। The year was 2002 when UNESCO declared Bodh Gaya as World Heritage Site. और यही वो प्लेस मानी जाती है जहाँ पे गौतमा बुद्धा ने एनलाइटनमेंट या निर्वाणा हासिल किया है। बोधि ट्री के अंदर ही अगर आप देखेंगे, इसके अंडर बुद्धा गेनड मोक्षा, है ना। और बिहार का एक इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जिसे हम कहते हैं फेस्टिवल ऑफ सलहेश। क्या कहते हैं? फेस्टिवल ऑफ सलहेश इसको कहा जाता है। Then important place is which is called Bhimbetka. इसके बाद जो इंपॉर्टेंट प्लेस है ना यहाँ पे, उसे हम कहते हैं भीमबेटका। तो भीमबेटका पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि it is a pre historic, अगर आपको याद होगा रॉक शेल्टर जो कि मध्य प्रदेश में आपको दिखेगा। और इसके साथ साथ जो प्री हिस्टोरिक जो पेंटिंग्स हैं यहाँ आपको दो और जगह दिखेगी, एक बुरजाहम जम्मू कश्मीर के अंदर एंड लखुदियार उत्तराखंड के अंदर आपको ये दिखेगा, है ना। It is also a UNESCO World Heritage Site and the year was 2003 when UNESCO declared Bhimbetka as World Heritage Site. And Bhimbetka is also famous for zoo rock, है ना। इसके बाद जो यहाँ पे इंपॉर्टेंट है ना उसे हम कहते हैं chandigarh. अब chandigarh क्यों इंपॉर्टेंट है? Point number 1, it is the UT capital city of Haryana and Punjab. Haryana and Punjab जो हमारी दो स्टेट्स हैं उनकी कैपिटल जो है ये chandigarh ही है। ये इंपॉर्टेंट है जो इसके बाद पॉइंट है। इट वाज ली कॉर्बूसियर, ये एक आर्किटेक्ट टेक था फ्रांस का, जिसने इस chandigarh सिटी को प्लान किया। तो पहली मर्तबा जो chandigarh को प्लान किया, ली कॉर्बूसियर का नाम नहीं भूलना। ली कॉर्बूसियर कहाँ का था? ये फ्रांस का आर्किटेक्ट था और इसने प्लान किया chandigarh सिटी, है ना। अब इंपॉर्टेंट क्या है, अब यहाँ पे एक current affairs का क्वेश्चन है, वो ये है कि सुखना लेक, अगर आपको याद होगा तो आपके सिलेबस में है सुखना, आपके सिलेबस में है इंपॉर्टेंट लेक्स ऑफ इंडिया, उसके अंदर यहाँ पे आता है सुखना लेक। सुखना लेक न्यूज़ में क्यों था? वाई? बिकॉज रिसेंटली इसको डिक्लेयर किया गया एज अ वेटलैंड, इसलिए इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ यहाँ पे रॉक गार्डन दिखेगा, जो एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स हैं उनको पता होगा कि रॉक गार्डन्स जो हैं वो आपको chandigarh में ही दिखते हैं। इसको फाउंड किया था नेक चंद ने, किसको? रॉक गार्डन्स इन chandigarh। और यहाँ पे एक और गार्डन आपको दिखेगा जिसे हम कहते हैं रोज गार्डन, और रोज गार्डन का जो नाम है वो रखा गया after doctor Zakir Hussain, the former president of India. इसी के नाम पे इसको रोज गार्डन यहाँ पे नाम रखा गया। सो, आज के टॉपिक को अगर मैं सम अप करूं तो यहाँ पे हमने क्या कौन कौन सी प्लेस पढ़ी। सबसे पहले Agra, उसके बाद Agartala, देन उसके बाद हमने पढ़ा अहमदाबाद, अमृतसर, उसके बाद Bodhgaya, भीमबेटका और chandigarh। हम इस वीडियो को यहाँ पे ही रखते हैं। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे हम चंपानेर पावागढ़ आर्कियोलॉजिकल पार्क से स्टार्ट करेंगे और जितने भी बाद में आपको कल्चरल प्लेसेस इंडिया के अंदर दिखेगी उन सबको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। So with this we completed our today's session. So do like, share and subscribe our channel IJ-Academy. So with this we completed today's lecture. हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay home, stay safe and God bless you all.